अब आग भी हुई महंगी 14 साल बाद बढ़ने जा रहे हैं माचिस के दाम एक दिसम्बर से लाग होंगी नए कीमते नमस्कार में नाम है लले तो आप देख रहे हैं हापुड शहर का नमबर वन न्यूज चैनल हापुड हल चल एक तरफ जहां पेट्रोल, डीजल, गैस और खाने के तेल के दाम तेजी से बढ़ते जा रहे हैं वहीं अब रोजाना उपयोग में आने वाली माचिस की कीमत भी 14 साल बाद बढ़ने जा रही है एक रुपे में मिलने वाली माचिस की डिब भी अब दो रुपे में मिलेगी और नई कीमतें एक दिसमबर से लागू होंगी तब 50 पैसे से बढ़ा कर माचिस की डिबी की कीमत एक रुपे कर दी गई थी दरसल गुरुवार को शिवकाशी में ओल इंडिया चैंबर ओफ माचिस की बैठक में यह फैंसला लिया गया और चलिए अब आपको बताते हैं कि माचिस की कीमतों में बढ़ोतरी की क्या है वज़ है माचिस निर्माताओं ने कहा कि माचिस बनाने के लिए 10 से अधिक परकार के कच्छे माल की जरूरत होती है लेकिन कच्छे माल की कीमत में काफी बढ़ोतरी हो गई है जिससे अब वरतमान कीमत पर माचिस को बेचना संभव नहीं है निर्माताओं ने कहा कि एक किलोग्राम लाल फासफोरस 425 रुपे से बढ़कर 810 रुपे मॉम 58 रुपे से बढ़कर 80 रुपे बाहरी बॉक्स बॉर्ट 36 रुपे से बढ़कर 55 रुपे और भीतरी बॉक्स बॉर्ट 32 रुपे से बढ़कर 58 रुपे तक पहुँच गया है वहीं पोटेशियम, क्लोरेट और सलफर जैसी चीजों में भी 10 फीजदी तक की विरधी हो गई है डीजल की बढ़ती महंगाई ने भी इस उद्योग पर अतिरिक्त बोज डाला है इस खबर में फिलहाल इतना ही हापुड और आसपास की तमाम एहम खबरों के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ हम है हापुड शहर का नमबर वन नीज चैनल हापुड हल चल नमस्कार कुचकर